Hey guys, welcome to Pharma Sansaar. Drug inspector की प्रिपरेशन कर रहे हो, Pharmacist एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी डाययूरेटिक्स के मेजर साइट ऑफ एक्शंस की। डाययूरेटिक्स के ड्रग्स के मेजर साइट ऑफ एक्शन से जो है क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। इस वीडियो में आपको बताऊंगी, याद रखने का ट्रिक भी आपको बता दूंगी किस तरह से आपको इसको याद रखना है। इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें और इसको जो है ज़रूर देख लें एक बार, इसको याद करने की ज़रूर कोशिश करें। तो आइए शुरू करते हैं। कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर, जो कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर्स होते हैं जिसमें कि आपके एसिटाजोलामाइड आती है। एसिटाजोलामाइड जो है ग्लूकोमा में इस्तेमाल की जाती है, ग्लूकोमा वाले पेशेंट को दी जाता है एसिटाजोलामाइड के कैप्सूल्स। तो यहाँ पर इसका जो मेजर साइट ऑफ एक्शन है वो है पीसीटी, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स। ये यहाँ काम करता है, पीसीटी पे काम करता है ये। ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स होते हैं दूसरे ऑस्मोटिक डाययूरेटिक जिसमें आते हैं आपके पास मैनिटोल, सॉर्बिटोल, ग्लिसरॉल, ये भी आपके पीसीटी पे काम करते हैं, ठीक है। पीसीटी पे ये आपके ग्लोमेरुलस पे काम करता है ऑस्मोटिक डाययूरेटिक। दूसरा आता है आपको लूप डाययूरेटिक, इसके साथ ड्रग्स भी आपको मैंने दिए ताकि आपको साथ साथ में ड्रग्स भी याद हो जाएं। फ्यूरोसामाइड, ब्यूमेटानाइड और टोरेसामाइड, ये जो है असेंडिंग लूप ऑफ हेनले पे काम करती है। एड्रेनल मेडुला के मेडुला पे काम, मतलब ये इस तरह से होता है आपका, जैसे आपका नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है तो आपका जो इस तरह से होता है। यहाँ पर जो होता है ये मेडुला होता है, अपर पार्ट आपका कोर्टेक्स होता है, ठीक है। ये किडनी, ये कोर्टेक्स होता है इसका। तो यहाँ पर जो है ये असेंडिंग लूप ऑफ हेनले पे काम करता है हमारा जो ये लूप डाययूरेटिक्स होते हैं। तो यहाँ पर असेंडिंग लूप ऑफ हेनले पे फ्यूरोसामाइड, ब्यूटामाइड और टोरेसामाइड ये काम करते हैं। दूसरा आता है हमारे पास क्लास एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट। एल्डोस्टेरोन में आते हैं स्पायरोनोलैक्टोन, ये काम करता है डीसीटी, डिजिटल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स पे। पोटाशियम स्पेयरिंग डाययूरेटिक्स काम करते हैं डीसीटी पे और थायाजाइड काम करते हैं डीसीटी पे। अब इसको हमें याद कैसे रखना है, याद रखने का सिंपल सा तरीका है, आपको सिर्फ कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर और ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स आपको याद रखने हैं कि ये पीसीटी पे काम करते हैं। ये जो दोनों हैं ये पीसीटी पे काम करते हैं, सीओ, ठीक है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज और ऑस्मोटिक डाययूरेटिक, ये पीसीटी पे काम करते हैं। लूप डाययूरेटिक आपको इसके नाम से याद रहेगा, लूप ऑफ हेनले पे, ठीक है, but ascending loop of Henle, ये असेंडिंग लूप ऑफ हेनले पे काम करता है। अल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट जिसमें स्पायरोनोलैक्टोन आता है, पोटाशियम स्पेयरिंग डाययूरेटिक्स और थायाजाइड, ये तीनों जो है ये काम करते हैं, ये तीनों डीसीटी पे काम करते हैं, ठीक है, ये डीसीटी पे वर्क करते हैं, मतलब इनका जो साइट ऑफ एक्शन है मेन वो डीसीटी पे है। तो यहाँ पर वहाँ पर जाकर के ये सोडियम के मतलब रीअब्जॉर्प्शन को इनिबिट करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर जो है डाययूरेटिक्स के कुछ ये मेजर साइट ऑफ एक्शन से इनसे जो है क्वेश्चन बन रहा था, इससे काफ़ी मैंने क्वेश्चन देख चुकी हूँ। लास्ट टाइम जो है डाययूरेटिक्स से एग्जाम में क्वेश्चन आया था ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स, इसमें ऑप्शन जिसका सही था कि मैनिटोल, और चार ड्रग्स दे दी गई थी उसमें से एक ऑप्शन था सही मैनिटोल, बाकी और अदर ड्रग्स थी, तो उसमें बताना था कि ऑस्मोटिक डाययूरेटिक कौन सा है। तो I hope आपको वीडियो जो है बहुत यूजफुल लगी होगी। इसका स्क्रीनशॉट आप जरूर रख लें और इसको एक बार जरूर रिपीट करके देख लें। Thank you so much. Keep learning, keep shining guys.